आज की इस वीडियो में रिव्यू करने वाला हूँ morr की 5% minoxidil का। तो ये minoxidil कैसी है आज की वीडियो में कंप्लीटली बताऊंगा। तो आपको इसको यूज़ कैसे करना चाहिए, आपको कब तक यूज़ करने से रिजल्ट्स मिलेंगे, कंप्लीटली बताऊंगा। बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो ये है morr की 5% minoxidil. तो इसमें आपको जैसे कि मैं आपको मेंशन जो है वो बता देता हूँ, ये 5% minoxidil है। इंटास कंपनी इसको बनाती है। 60 ml की आपको क्वांटिटी देखने को मिल जाती है। अगर आप इसको दिन में दो बार अप्लाई करते हो वन वन एम एल, तो आपकी ये वन मंथ चलेगी। अगर आप इसको ओनली वन टाइम यूज़ करते हो तो आपकी ये टू मंथ्स चल जाएगी आराम से। और इसके अंदर आपको क्या कुछ देखने को मिल जाता है वो मैं सबसे पहले बता दूँ। इसके अंदर आपको इस वजह से जैसे कि यहाँ पे मैंशन है स्प्रे देखने को मिल जाता है और ड्रॉपर देखने को मिल जाता है। अब दोनों में से आपको कौन सा यूज़ करना चाहिए, आपको ड्रॉपर यूज़ करना चाहिए। इससे आपकी स्कैल्प में minoxidil बहुत अच्छे से अप्लाई होती है। अब ड्रॉपर से minoxidil को कैसे अप्लाई करते हैं, मैं खुद कैसे यूज़ करता था, इस पर मैंने वीडियो कर रखी है, वो वीडियो जरूर देख लेना, इस वीडियो के बाद में देख लेना। और इसके प्राइस की बात करें तो ये 500 के आसपास आपको देखने को मिल जाएगी, 500 से 550 के आसपास आपको देखने को मिल जाती है ये, ठीक है। अब इसके अंदर है नहीं minoxidil, जो कि मतलब मेरे पास ओनली बॉक्स पड़ा है। तो इसके अंदर आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह, ठीक है, साथ में ड्रॉपर और स्प्रे देखने को मिल जाता है। तो बोतल रहती है, इसकी बोतल अच्छे से बंद रहती है। दो कैप आपको देखने को मिल जाती है, एक कैप ऊपर रहेगी, एक कैप उसके अंदर रहती है। तो उनको आपको रिमूव करके ड्रॉपर को लगा लेना है, ठीक है। इस वे से आपको लगा लेनी है, मतलब जब भी यूज़ करना स्टार्ट करोगे तो इस वे से लगा लेना है आपको। अब ड्रॉपर ही आपको यूज़ करना है। यूज़ कैसे करते हैं इसको, सबसे पहले अच्छे से शेक करना है minoxidil को यूज़ करने से पहले हमेशा। देन आपको जो सेकंड कैप है उसको लगा लेना है इसको ड्रॉपर में लेके, ठीक है। फिर वो ड्रॉपर से अच्छे से आप अच्छे से स्कैल्प में लगा लेना। ड्रॉपर में लेने के बाद सेकंड कैप इसलिए लगानी है जो कि इसके अंदर अल्कोहल रहता है वो उड़ ना जाए। उससे क्या होगा, इसके रिजल्ट्स धीरे धीरे कम होने लग जाते हैं। रेगुलर अगर आप इस वे से यूज़ कर रहे हो और बोतल को खुला छोड़ देते हो तो ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करनी। अच्छे से शेक करके आपको इसको हमेशा यूज़ करना चाहिए। अब मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ minoxidil वर्क क्या करती है। इसमें फाइव परसेंट में आपको minoxidil देखने को मिल जाती है। ये वर्क कैसे करेगा, मतलब आपको डॉक्टर ने रिकमेंड किया तो, तो देखो आपको इसको डॉक्टर ने लगाने को बोला है, उस वजह से आपको यूज़ करना है इसको। ये काम क्या करता है, ये आपकी जो भी स्कैल्प की नर्व्स है अंदर, यहाँ पे जो नर्व्स रहती है उनको चौड़ा करता है आपकी स्कैल्प में जाकर, ठीक है। यहाँ पे जो फोलिकल्स रहते हैं उनके थ्रू ये अंदर जाती है, ठीक है, minoxidil, जिसके कारण क्या होता है वहां की नर्व्स चौड़ी होती है। अब मान लो सभी पाइप इक्वल है, ठीक है, एक ही तरह की पाइप रहती है, इतनी चौड़ी पाइप रहती है, बट मान लो बीच में आपने minoxidil दे दी अपनी नर्व्स को तो वहां से वो चौड़ी हो जाएगी। वहां पे क्या होगा, ब्लड सप्लाई काफी अच्छे से हाई हो जाती है। तो इसी वजह से इसका वर्क रहता है। तो जैसे ही वहां की ब्लड सप्लाई हाई होगी, वहां पे क्या है आपके विटामिन, मिनरल्स, बायोटिन जो भी आप ले रहे हो, मतलब अपने खाने से ले रहे हो, और ऑक्सीजन वगैरह अच्छे से पहुंचने लग जाती है, जिसके कारण क्या होता है आपकी हेयर रीग्रोथ काफ़ी ज़्यादा फास्ट होने लग जाती है और काफ़ी मतलब आपके हेयर्स की डेंसिटी फिर वापस से आने लग जाती है। जो भी आपके हेयर्स थिनिंग हो रही है, हेयर थिनिंग हो रही है, हेयर जैसे कि baldness आ रही है, तो वो अगेन से आने लग जाते हैं, ठीक है। अब जब भी आप इसको यूज़ करना स्टार्ट करोगे, स्टार्टिंग में आपको शेडिंग देखने को मिलती है। वो शेडिंग कितना टाइम चलती है, जैसे कि हेयर फॉल एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जब भी आप इसको यूज़ करना स्टार्ट करते हो। वो कितना टाइम रहता है, जैसे कि थ्री से फोर मंथ तक रहेगा वो।
मैंने शेडिंग की अच्छे से वीडियो कर रखी है, A to Z explanation of shedding इस वे से मैंने वीडियो कर रखी है, वो वीडियो देख लेना अगर आपको शेडिंग से डर लग रहा है तो आपको बहुत अच्छे से पता लग जाएगा कितना टाइम तक शेडिंग चलती है, कैसे रुकेगी और कब हेयर्स आना स्टार्ट होते हैं। वैसे आपकी शेडिंग फोर मंथ्स तक चलती है, ठीक है, उसके बाद आपका हेयर लॉस रुक जाएगा बिल्कुल अच्छे से, उसके बाद आपके हेयर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। अब डेंसिटी आपको कब अच्छी देखने को मिलेगी, सिक्स से एट मंथ कंप्लीट हो जाते हैं आपको minoxidil यूज़ करते हुए, उसके बाद आपको बहुत अच्छी डेंसिटी देखने को मिलती है। ऐसा नहीं कि आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आज मैंने यूज़ करना स्टार्ट की तो मुझे एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में रिजल्ट्स मिल जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। चाहे जाकर अपने डॉक्टर से पूछ लेना, ये चीज़ें आपको पता नहीं होती, फिर क्या आप बीच में minoxidil को छोड़ देते हो। बीच में कभी भी minoxidil को नहीं छोड़ना चाहिए आपको। इससे क्या होता है, अगर आप एकदम से यूज़ करके इसको छोड़ दोगे, जो हेयर्स आने होते हैं वो भी नहीं आ पाते और baldness और ज़्यादा आ जाती है। तो ऐसी गलतियाँ बिल्कुल मत करना। इसको आपको तब तक यूज़ करते रहना चाहिए जब तक आपके डॉक्टर इसको यूज़ करवाते हैं। वैसे तो यही बताया गया, अगर आपको अपने हेयर लॉस को कंट्रोल करना है तो इसको यूज़ करते रहो। अगर यूज़ करते रहोगे तो आपका हेयर लॉस रुका रहेगा, बट आप इसको यूज़ करना बंद करोगे तो आपके हेयर्स अगेन से शेड होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो मैं पर्सनली अभी कंटिन्यू ही minoxidil यूज़ करूँ, मैं ब्रांड्स चेंज करता रहता हूँ, तो इसलिए मैं अलग अलग के रिव्यू भी करता रहता हूँ कि ये minoxidil कैसी है। तो अब बात कर लेते हैं इस minoxidil के साइड इफेक्ट्स की। तो साइड इफेक्ट्स यही है, जैसे कि मतलब इस minoxidil के नहीं, कोई भी minoxidil आप यूज़ करना स्टार्ट करते हो, स्टार्टिंग में आपको ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, जैसे कि ड्राइनेस, इचीनेस आपकी स्कैल्प में भी देखने को मिल सकती है, कुछ लोगों की स्कैल्प में डैंड्रफ भी हो जाता है, तो इन सब का ध्यान रखना चाहिए, आपको डॉक्टर की गाइडेंस में रहना चाहिए। सेकंड, आपको जैसे कि स्टार्ट करते हो यूज़ करना तो आपका हेडेक वगैरह, थोड़ा पेन होना, ये चीज़ें भी आपको सिर्फ फाइव मिनट्स या वन आवर्स के लिए देखने को मिल सकती है जब जब आप इसको अप्लाई कर रहे हो उस टाइम पे, ठीक है। दो तीन दिन तक ये चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है जब भी आप अप्लाई करोगे, बाद में कंटिन्यू यूज़ करने पर ये सब नॉर्मल हो जाता है। अगर उसके बाद भी रहता है तो आप डॉक्टर से कंसर्न कर सकते हो। और क्या कुछ आपको देखने को मिलता है, जैसे कि हार्ट बीट तेज़ होना, ठीक है, ये सब चीज़ें देखने को मिलती है। कुछ लोगों को नींद काफ़ी ज़्यादा आने लग जाती है, कुछ लोगों को थोड़ी बहुत फेस पे स्वेलिंग भी स्टार्टिंग में देखने को मिल जाती है। तो ये सब भी मतलब नॉर्मल है, ऐसा नहीं कि वो ज़्यादा आपको कुछ साइड इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं। तो डॉक्टर की गाइडेंस में रहोगे तो आपको कुछ भी साइड इफेक्ट्स होते हैं तो आप उनसे कंसर्न कर सकते हो। तो ये minoxidil काफ़ी अच्छी minoxidil है, अगर आपको डॉक्टर ने रिकमेंड किया तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। इंटास कंपनी इसको बनाती है, काफ़ी अच्छी फार्मास्यूटिकल कंपनी है। इसकी क्या काफ़ी सारी minoxidil आती है, morr टू से स्टार्ट हो जाती है, फिफ्टीन परसेंट तक minoxidil आती है। तो ऐसी एकमात्र कंपनी है ये जो कि काफ़ी हाई परसेंटेज तक minoxidil को बनाती है। तो इस minoxidil को भी अगर डॉक्टर ने दिया है तो कंटिन्यू यूज़ करना, उनकी गाइडेंस में रहना, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। अगर बीच में छोड़ोगे तो मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि आपको baldness देखने को मिल जाएगी, बहुत ज़्यादा हेयर लॉस हो जाएगा। तो ऐसी गलती मत करना। यूज़ करना स्टार्ट करवाया है तो कंटिन्यू यूज़ करो, अगर यूज़ करना स्टार्ट नहीं कर रहे तो बिल्कुल ही यूज़ मत करना, ठीक है। अगर आपके दिमाग में ये है कि मुझे यूज़ नहीं करनी, मैं लाइफ टाइम यूज़ नहीं कर सकता, तो बिल्कुल भी यूज़ मत करना। डॉक्टर से पूछ सकते हो आप कि आपको लाइफ टाइम यूज़ करवाएंगे या थोड़ा टाइम यूज़ करवाएंगे, वो वही बताएंगे, आपकी कंडीशन देख के बताया जा सकता है। तो बस यही था आज की वीडियो में। यूज़ करने से पहले अच्छे से शेक कर लेना, अच्छे से शेक करने के बाद अच्छे से स्कैल्प में लगनी चाहिए तभी रिजल्ट्स मिलेंगे, ऐसा नहीं कि हेयर्स पे लगाओगे।
आपको वन एम एल ओनली यूज़ करनी चाहिए, ऐसे नहीं कि वन एम एल से ज़्यादा लेने से आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे, तो ऐसा नहीं रहता। वन एम एल से नहीं आपको कम लेनी है, वन एम एल से नहीं ज़्यादा लेनी है, आपको वन एम एल डोसेज आपको रखनी है इसकी, अच्छे से ऊपर के एरिया में अप्लाई करनी है। इस पर भी मैंने वीडियो कर रखी है कैसे minoxidil को अप्लाई करना चाहिए, आप वो वीडियो देख लेना, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। और ओनली minoxidil पे आपको डिपेंड नहीं रहना, अपनी ऑल ओवर हेल्थ को अच्छा रखना है, जिससे क्या होगी आपकी हेयर रीग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी और लॉन्ग टर्म तक टिकी रहेगी। तो बस आज के वीडियो में यही था। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। अगर हेल्पफुल रही तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई भी क्वारीज रहती है तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।